हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 के बारे में बात करेंगे। Exam से कुछ घंटे पहले हम क्या स्टडी कर सकते हैं, किस लेसन पे हमारा विशेष फोकस होना चाहिए, Exam को लेकर क्या टिप एंड ट्रिक्स है, उसके बारे में इस वीडियो के अंदर में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले अगर हम आपके बुक को देखें तो MHI-03 जिसके अंदर में पढ़ इतिहास लेखन के बारे में, इतिहास को कैसे लिखा जाता है, कोई भी घटना घटती है, कोई भी इंसिडेंट होता है, कोई भी एक्सीडेंट होता है, उसको किस तरीके से कवर किया जाता है। न्यूज़ एंकर्स को देखा होगा आपने घटनाक्रम को कवर करते हुए, तो किस तरीके से लिखा जाता है, किस तरह से उसे प्रेजेंट किया जाता है, उसके बारे में किस तरह की विचारधारा उस टाइम पर होती है, यहाँ पर यही हमें स्टडी करने के लिए मिलता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के अंदर में और डिटेल में पूरे बुक को कवर करते हैं। इस पूरे बुक के अंदर में टोटल सात ब्लॉक है। हर ब्लॉक के अंदर में तीन चार लेसन आपको देखने के लिए मिलता है। सबसे पहले स्टार्ट करें आपके पहले ब्लॉक से, जिसके अंदर में पढ़ना है इतिहास का परिचय। इस ब्लॉक के अंदर में टोटल चार चैप्टर आते हैं। चारों चैप्टर इंपॉर्टेंट है। चार में से आपका जो एक क्वेश्चन बनकर आना कंफर्म हो जाता है, क्योंकि जो इतिहास किस तरीके से लिखा जाता है उसका बेसिक जो है ना यहीं पर आपको सीखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आपका जो पहला चैप्टर आता है जिसके अंदर हम बात करते हैं सामान्यीकरण के बारे में, जर्नलाइजेशन। सामान्यीकरण होता क्या है? तो कोई भी अव्यवस्थित आंकड़े, कोई भी अनक्लियर तर्क है, उसको संगठित करके क्रम वाइज तरीके से प्रस्तुत करना सामान्यीकरण कहलाता है। अब समझ में नहीं आएगा आपको, अब मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल के बेसिस पर समझाता हूँ। कोई एक्सीडेंट हुआ तो एक्सीडेंट हुआ तो किसका एक्सीडेंट हुआ, कैसे हुआ, पहले क्या हुआ था, बाद में क्या हुआ था, किस तरह का पूरा प्रोसेस रहा, ये सारा कुछ आपके माइंड में क्वेश्चन होता है। जब हम देखते हैं, जाते हैं तो आसपास में पूछते हैं कि भैया क्या हुआ था, किसका एक्सीडेंट हुआ, कौन है, ठीक है, किसने मारा, क्या किया, इस तरह से क्वेश्चन पूछते हो। तो सेम चीज जब इस तरह की चीजें होती है ना, तो उसी को हम यहाँ पे आंकड़े कहते हैं, तर्क कहते हैं। जब उन सभी चीज़ों को दस लोगों से आपने पूछा, दस लोगों का बात समझ में आ गया आपको कि अच्छा ये मैटर हुआ था, और उसको इकट्ठा करके जब आप एक पूरा क्रम वाइज तरीके से उसको प्रस्तुत करते हो ना, प्रेजेंट करते हो कि पहले ये हुआ, पहले सामने से बाइक वाला आ रहा था, फिर इधर से जा रहा था, ये हुआ वो हुआ, प्रॉपर तरीके से जब उसको प्रेजेंट करते हो तो उसी को हम यहाँ पे सामान्यीकरण कहते हैं। ठीक है, समझ में आता है। सामान्यीकरण के तीन श्रेणियां भी होती है, निम्न श्रेणी, मध्य श्रेणी और व्यापक श्रेणी। निम्न श्रेणी मतलब छोटे स्तर पर कवर करना, मध्य स्तर पर मतलब थोड़ा बड़े स्तर पर, व्यापक मतलब समग्र स्तर पर तो उसको कवर करना, यहाँ पे सामान्यीकरण कहलाता है। समझ में आता है। दूसरा आपका चैप्टर रहता है यहाँ पर कारण कार्य संबंध। कारण कार्य संबंध क्या है? कोई भी घटना की जाती है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण है। अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, सुबह सुबह बना रहा हूँ, तो कारण क्या है भैया कि आपका अभी से थोड़ी देर बाद Exam है, तो आपको एक माइंड में क्लियर रहे विजन कि हाँ ये वाला टॉपिक अगर मैं पढ़ के जाऊंगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा। दो ढाई घंटे जो बचे हुए हैं उसमें आप उन टॉपिक पे थोड़ा सा टाइम दे सकते हो, इसके कारण से मैं वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, तो कारण कार्य संबंध मतलब क्या, कोई भी घटना घटती है, कोई भी कार्य करते हो तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण है। तो हिस्ट्री के अंदर में कोई भी इवेंट को जब हम कवर करते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा। तो कारण को एक्सप्लेन करना, कारण को पॉइंट आउट करना, कारण को लॉजिक बेसिस पे देखना, वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। तो कार्य का घटने से सबसे मोस्ट पार्ट क्या होता है? कारण का। अगर कार्य किया जा रहा है तो कारण होगा ही होगा। मनुष्य को हमेशा कारण प्रेरित करता है कार्य करने के लिए। आज आप इस वीडियो को देख रहे हो, इसका रीज़न ये है कि आपका कुछ देर बाद Exam, इसलिए आप देख रहे हो। अगर मैं एक महीने बाद इस वीडियो को बनाऊंगा तो शायद आप इस वीडियो को नहीं देखोगे, साल भर तक तो बिल्कुल भी नजर नहीं आने वाले अगर आपका Exam नहीं है तो। तो इसका रीज़न क्या है कि आपका प्रेशर है आपके ऊपर में, आपको ज़रूरत है तो आपने देखा, आपका मतलब है तो आपने देखा, तो वहाँ पे कार्य को घटने के लिए कारण का जरूरी हो। ठीक है, समझ में आता है। ये आपका दूसरा लेसन होता है। तीसरा लेसन आपका आता है वस्तुपरकता। ये भी एक इंपॉर्टेंट लेसन है। वस्तुपरकता के अंदर में बोला जाता है कि कोई भी घटना जिस तरीके से घटी हिस्ट्री के अंदर में, इतिहास के अंदर में, उसको यथार्थ रूप से प्रस्तुत करना ही वस्तुपरकता कहलाता है। ठीक है, और अगर आप ना आगे जो भी चैप्टर पढ़ोगे ना, वहाँ पे वस्तुपरकता का कई बार यूज़ किया गया है कि इस लेखक के द्वारा यहाँ पे वस्तुपरकता का ध्यान नहीं रखा गया। आज के जो न्यूज़ एंकर्स हैं वो वस्तुपरकता को बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखते। ठीक है, वो अपने हिसाब से ना जो उनको सुटेबल लग रहा होता है, जो उनके लिए अच्छा लग रहा होता है, ठीक है, वो उस वर्ड को यूज़ करके प्रॉपर तरीके से न्यूज़ को प्रेजेंट करते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि पूरी स्टोरी चेंज हो जाती है, पूरी स्टोरी की मतलब चेंज हो जाती है। और इसलिए इतिहास में कहा जाता है कि वस्तुपरकता को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है कि जिस तरीके से जो घटना घटी है यथार्थ रूप में प्रस्तुत करना होता है, अपनी फीलिंग्स को दूर रखनी होती है। ये नहीं कि अपनी इच्छाएं, अपनी फीलिंग, अपनी धारणाओं को वहाँ पे बीच में लेकर आ जाओ कि नहीं यार ये बंदा तो ऐसा नहीं करता, वो चीज़ों को नहीं, जो तथ्य हैं, जो प्रमाण हैं, जो साक्ष्य हैं, उसके आधार पर आपको चीज़ों को बताना होता है और उसी के आधार पर वस्तुपरकता का कार्य करना होता है कि यथार्थ रूप से प्रेजेंट करना है। ठीक है, तो ये टोटल तीन चैप्टर रहता है। चौथा चैप्टर आपका रहता है इतिहास, विचारधारा और समाज, इसको अवॉइड कर सकते हो। बाकी तीन चैप्टर में से एक क्वेश्चन बनकर आना तय रहता है, तो आप इसको थोड़ा सा विशेष रूप से फोकस करोगे, जिसके बाद आपको आगे बढ़ना है। ठीक है, ये तीनों जो टॉपिक है ना उसको पढ़ लेना, क्योंकि कई बार Exam में आता है और इंपॉर्टेंट टॉपिक। आपका अगला जो चैप्टर रहता है यहाँ पे पूर्व आधुनिक परंपराओं के बारे में बात करते हैं। इसके अंदर में ना आता है आपके तीन चैप्टर आते हैं, जिसमें आप बात करते हैं यूनानी रोमन परंपराओं के बारे में, चीनी इतिहास लेखन के बारे में और भारतीय जो इतिहास लेखन की परंपरा थी उसके बारे में। यूनानी रोमन परंपराओं के अंदर में दोनों के बारे में हम कंपैरिजन करते हैं कि किस तरह से यूनान के जो इतिहासकार थे इतिहास लिखा और रोमन के इतिहासकारों के द्वारा इतिहास लिखा। तो यूनानी रोमन जो यूनानी इतिहासकार थे ना, चाहे आप हेरोडोटस की बात करो और कुछ और अन्य जो इतिहासकार थे, तो उनके द्वारा ना वस्तुपरकता का प्रॉपर तरीके से ध्यान नहीं, ठीक है। साथ ही साथ ना जो हिस्ट्री की जो इवेंट्स थे ना उसको कहानियों के रूप में प्रेजेंट किया गया, एक तरह से कहानी के तौर पे जो लोगों के पास जा सके और लोग उसको एंजॉय कर सके, लोग उसको समझ सके के बेसिस, ठीक है। इसको रोमन वाले जो थे, रोमन इतिहासकार थे, उसका यहाँ पर मतभेद भी होता है, मतलब आपस में विरोध भी देखने के लिए मिलता है। और रोमन इतिहासकार के द्वारा जो अपनी हिस्ट्री थी, जो उनकी संस्कृति थी, जो पहले से लिखी गई थी या जिस तरह से, तो उसको उकेरने की कोशिश करी, दोबारा से रिप्रेजेंट करने की कोशिश की जाती है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे दोनों के अंदर में क्या मतभेद था वो बता सकते हो। पारंपरिक चीनी इतिहास लेखन की बात करोगे तो चीनी इतिहास लेखन के अंदर में जो सस्त, जो मतलब शास्त्रीय परंपराएं थी ना उनके, जो सांस्कृतिक आधारित थी, ठीक है, जो प्राचीन पौराणिक परंपराएं थी, उसी के आधार पर वहाँ पे इतिहास लेखन स्टार्ट करते हैं और आम बोलचाल की भाषा में इतिहास को लिखने की कोशिश करते हैं, जिससे आम लोगों तक इस इतिहास को पहुँचाया जा सके और उनकी जो संस्कृति है ना आगे वाले आने वाली पीढ़ियों के अंदर में भी ट्रांसफर हो सके।
साथ ही साथ अगर आप प्राचीन भारत के इतिहास लेखन की बात करोगे तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अंदर में क्वेश्चन ये बनकर आ जाता है कि प्राचीन भारत के इतिहास लेखन को बताइए। तो जो अरबी इतिहासकार थे, उपनिवेशवादी इतिहासकार थे, उनके द्वारा भारत को पॉइंट आउट किया गया कि भारत के लोगों को इतिहास लेखन के बारे में जानकारी नहीं है, वो तिथि को लेकर अभिन्न है, उनको लिखना नहीं आता, ठीक है, वो इतिहास लेखन के बारे में कुछ नहीं जानते। बट अब आपको यहाँ पे ना उसको गलत प्रूफ करना होता है कि किस तरीके से भारत का इतिहास लेखन रहा। तो भारत के इतिहास लेखन की बात करोगे तो बहुत सारे हमारे पास वो उपनिषद हैं, ग्रंथ हैं, ठीक है, महाकाव्य हैं, महापुराण है, ठीक है, तो कौन कौन से क्या चीज़ें हैं, किसके सोर्स से क्या हमें पता चलता है, बौद्ध धर्म, जैन धर्म के ग्रंथ हैं, उनसे हमें क्या पता चलता है। साथ ही साथ कलहन के द्वारा लिखी गई रजत रंजनी है, तो वो कुछ और भी बहुत सारे ग्रंथ हैं जिनके आधार पर हम भारतीय इतिहास को डिफाइन करते हैं कि भारत की हिस्ट्री इस प्रकार की रही, तो उसको आप यहाँ पे बताओगे, ठीक है, समझ में आता है। तो ये तीनों चैप्टर इंपॉर्टेंट रहते हैं, तीनों में से एक क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। तो ब्लॉक वन और ब्लॉक टू के अंदर में छह चैप्टर आपके आ जाते हैं। छह चैप्टर को अगर आप थोड़ा थोड़ा टाइम देके समझ कर पढ़ोगे ना तो ईजिली आप इसमें से दो क्वेश्चन कवर कर लोगे, क्योंकि इनमें से ना अब ये नहीं पता कि किसमें से क्वेश्चन लिया जाएगा, पर ये छह के छह इंपॉर्टेंट है। इसके बाद के जो चैप्टर रहते हैं ना, ब्लॉक रहते हैं, वो उतने ज़्यादा खास नहीं है कि यार ये वाला भी पढ़ना है, ये वाला भी पढ़ना है, उसमें नॉर्मल एवरेज पढ़ के जाओगे तो भी अच्छे नंबर बन जाते हैं, ठीक है। चलिए अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो ब्लॉक बताए, दोनों के अंदर में आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बनते हैं, क्वेश्चन बनते हैं, वो मैंने आपको समझा। ब्लॉक नंबर थ्री जहाँ पे हम बात करते हैं पूर्व आधुनिक परंपराओं के बारे में, इसके अंदर में टोटल चार चैप्टर आते हैं। चार चैप्टर अगर आप देखोगे तो सबसे पहले मैं बात करूँ आठ नौ दस ग्यारह, चार चैप्टर रहते हैं। स्थानीय इतिहास के बारे में बात करते हैं ग्यारहवें चैप्टर की। स्थानीय इतिहास क्या होता है, जब आप एक छोटे स्तर का ना, एक आम स्तर का, छोटे स्तर का जब इतिहास को स्टडी करते हो, उसको पॉइंट आउट करके आंकड़ों को संकलन करते हो, तो उसको हम स्थानीय इतिहास कहते हैं, ठीक है। कोई भी एरिया में चले गए, ठीक है, अब न्यू दिल्ली में जाकर अगर मान लो मैं मतलब सीपी में जाकर सीपी का ही करूँ, सीपी का जो आसपास की झुग्गी झोपड़ियाँ, अगर मैं उसका हिस्ट्री को कवर करने लगूँ, उसके आंकड़े को व्यवस्थित करने लगूँ, तो वो स्थानीय इतिहास कहलाएगा, ठीक है, एक नॉर्मल सी जगह का। इसी चैप्टर के अंदर में आपको मौखिक इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है और सूक्ष्म इतिहास के बारे में भी जानकारी मिलती है, जो टिप्पणी बेसिस क्वेश्चन पे कई बार पूछा जाता है। सूक्ष्म इतिहास मतलब जो छोटे स्तर पर होता है, मौखिक इतिहास जो बोल कर किससे कहानियों के थ्रू जिस तरह से प्रेजेंट किया जाता है उसको मौखिक इतिहास कहते हैं। तो इसी चैप्टर के अंदर में टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के लिए आपको दो क्वेश्चन मिल जाते हैं, सूक्ष्म इतिहास और मौखिक इतिहास। उसके ऊपर में आपका आ जाता है मध्यकालीन इतिहास लेखन, इंडो पर्शियन। इंडो और पर्शियन जो लोग आए हुए थे, इंडो और इंडो से जो लोग आए थे, पर्शियन लोग जो आए हुए थे, उन्होंने किस तरीके से इंडो पर्शियन इतिहास लेखन लिखा, ठीक है, उनकी लेखन विधि क्या थी वो बताओगे। अरबी और फारसी इतिहास लेखन की विधि क्या थी ये बताना है यहाँ पे। तो अरबी के अंदर में तो देखो जो अरबी लोग हुआ करते थे किस तरीके से उन्होंने ना मेन जो स्टार्टिंग किया, तो जो उनका प्रमुख ग्रंथ थे, धार्मिक ग्रंथ थे, उनको ही वहाँ पे ट्रांसलेट करना शुरू किया, अरबी के अंदर में उसको लिखना शुरू किया। उनके जो मोहम्मद पैगंबर जी थे उनको उन्होंने उनकी जीवनी लिखना स्टार्ट किया, ठीक है। तो किस तरीके से वो चीज़ें प्रेजेंट की गई और वहाँ से इतिहास लेखन की शुरुआत होती है अरब के अंदर में, ये देखने के लिए मिलता है। फारसी भाषा का उपयोग भारत के अंदर में भी जोर शोर से शुरू हुआ, जब अरब अरब के लोग भारत के अंदर में आए तो यहाँ पे फारसी भाषा का उपयोग किया जाने लगा और फारसी भाषा के अंदर में ही ज़्यादातर धार्मिक ग्रंथों को, इस्लाम के धार्मिक ग्रंथों को कन्वर्ट किया गया, लिखा गया, ठीक है, बनाया गया। इसका मेन रीज़न ये था फारसी भाषा का फैलाव ज़्यादा था, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। तो किस तरह से चीज़ें रही वो बता सकते हो। और पश्चिमी इतिहास लेखन की अगर बात की जाए तो जो वेस्ट के आइडियोलॉजीज थी किस तरह से थी, क्या वर्क करती थी, किस तरीके से उन्होंने इतिहास को प्रेजेंट किया, वो आपको यहाँ पे बता। ये चारों चैप्टर कुछ खास नहीं है। लास्ट वाला जो ग्यारहवां चैप्टर है टिप्पणी बेस अगर क्वेश्चन आपको करना पसंद है तो उसके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, अदरवाइज कोई खास चैप्टर नहीं है, यहाँ पे इनको अवॉइड कर सकते हो। थोड़ा बहुत अगर लॉजिक लेके चलना है बाकी इसको अवॉइड कर सकते हो, ठीक है। अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं। ब्लॉक नंबर आप अगर फोर की ओर जाओगे तो आधुनिक काल में इतिहास लेखन के बारे में और दृष्टियों के बारे में आ जाता है। यहाँ पे आपको टोटल तीन चैप्टर मिलते हैं, तीनों चैप्टर इंपॉर्टेंट है। पहला चैप्टर आपका आ जाता है मार्क्सवादी परंपरा को लेकर, प्रत्यक्षवादी परंपरा को लेकर, सॉरी प्रत्यक्षवादी परंपरा। कोई भी घटना घटी, कोई भी इवेंट हुआ तो आप अगर साक्षात वहां पर खड़े हो तो अब आप उसको बिलीव करोगे, अदरवाइज नहीं बिलीव करोगे। आपने कई सारी मूवियों में देखा होगा डायलॉग आता है, क्या आपकी आंखों के सामने घटना घटी? अगर वो घटना आपकी आंखों के सामने घटी है तो मतलब आप आई विटनेस हो और आप जानते हो उसके बारे में। अगर नहीं घटी तो आप नहीं जानते, भैया आपने नहीं देखा, नहीं बोल सकते। किसने चोरी किया मैंने नहीं देखा, मैं कैसे बोलूँ, ठीक है। तो मतलब अगर कोई चीज़ मेरे प्रत्यक्ष हो रही है तब उस चीज़ को वहाँ पे लिखना, उसके बारे में बताना, ठीक है, अनुभव करके, अपने अनुभव के आधार पर कि हाँ यार ये वाला चीज़ें तो ऐसा हुआ, ठीक है। तो अगस्त कांत की ये विचारधारा थी प्रत्यक्षवादी परंपरा की, तो इसको यहाँ पे आपको डिफाइन करना एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अंदर में ही ना आपको रानकेवादी परंपरा देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। रानकेवादी परंपरा क्या थी वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, तो वो भी आपको पढ़ के चलना है। दोनों टॉपिक, प्रत्यक्षवादी परंपरा, अनुभववादी परंपरा और रानकेवादी परंपरा, दो तीन टॉपिक आते हैं इसमें, छोटे छोटे नाम अलग अलग आते हैं, तो उसको थोड़ा सा देख के चलिएगा। पिछले साल भी क्वेश्चन रानकेवादी परंपरा में से आया था तो इस बार भी आ सकता है। और The e nub के ऊपर ऊपर में ना, जैसे अभी दो तीन घंटे बाकी हैं आपके, तो आप दो तीन घंटे में क्या कर सकते हो, जो चैप्टर इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ वो तो पढ़ो पढ़ो, साथ साथ मैंने The e nub के ऊपर में ना अलग से छोटे छोटे वीडियोस बना रखे हैं जिसमें अलग अलग टॉपिक हमने कवर करवा रखे हैं। उन वीडियोस को जरूर देखें जिससे आपको उसका एक बेनिफिट मिलेगा और आपको क्लियर होता जाएगा कि क्या चीज़ किस तरह से है, ठीक है। अगला चैप्टर आपका आता है शास्त्रीय मार्क्सवादी परंपराओं के बारे में। जैसे कल रात में जब मैं लाइव क्लास ले रहा था तो लाइव क्लास के दौरान मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं मार्क्सवाद के जो तीन चैप्टर है ना इस बुक के अंदर में, तीनों को आपको मैं ईजी लैंग्वेज के अंदर में कवर करवा दूंगा जिससे आपको समझ में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम शास्त्रीय मार्क्सवादी परंपरा की जब बात करते हैं तो ये एक ऐसा टाइम पीरियड था जहाँ पे मार्क्सवाद का उदय होने वाला था और विश्व के अंदर में जो पूरी व्यवस्था थी, मतलब पुरानी, सबसे पुरानी जो मार्क्सवादी आइडियोलॉजी वो क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। अब विश्व के अंदर में एक ऐसी व्यवस्था निर्माण हो चुकी थी जहाँ पे मजदूर और किसान आंदोलन कर रहे थे और आंदोलन का पर्सपेक्टिव था क्या क्या था कि समाज के अंदर में समानता हो, समाजवादी व्यवस्था स्थापित हो, इसके लिए आंदोलन किया जा रहा था।
उस टाइम पर मार्क्स और एंग्लिस के द्वारा में उसके ऊपर में विवेचना की गई, उसके ऊपर में चर्चा की गई, उसके ऊपर में सोचा गया, अवधारणा रखा गया सोच गहन चिंतन के बाद में कि किस तरह की व्यवस्था है, क्या चीज़ है। तो मजदूर के द्वारा आंदोलन तो किया गया, मजदूर आंदोलन में सफल भी रहा और ये व्यवस्था भी आई, मजदूर और किसानों की जो पूरी समाजवादी व्यवस्था थी वो भी आई, पर कभी भी मजदूर अपने आप को उस शासक के तौर पे स्थापित नहीं कर पाए कि I am the leader और मैं यहाँ पे लीड कर रहा हूँ, ठीक है, इस तरह से स्थापित नहीं कर पाए। आज आप भारत के अंदर में देखते हो बहुत सारे लीडर होते हैं जो अपने आप के ना आगे या पीछे लगाते हैं कि मैं किसान का बेटा हूँ, ठीक है। आप अगर भारत के ना छोटे से कस्बे गांव में जाओगे तो किसान का ऐसा हो जाता है कई बार हालत कि अगर उसने मतलब सुबह खाना खा लिया ना तो रात को खाना नसीब हो ना नसीब हो कोई कहने की बात नहीं। पर जो बंदा ना अपने आप को किसान का बेटा बोल रहा होता है और पार्लियामेंट में बैठा हुआ है, संसद भवन में बैठा हुआ है, ठीक है, उसकी संपत्ति ऐसी है ना कि दो चार सौ पुश्तें भी ना उसकी, अगर वो खेत में ना जाए ना तो भी वो पेट भर के खाएगा, ठीक है। इस तरह से चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती है, समझ में आता है। तो ये चीज़ें हैं। तो हमारी भारत की रियलिटी क्या है वो तो यहाँ पे मतलब मार्क्सवाद के द्वारा में इन चीज़ों को पॉइंट आउट किया गया कि किस तरीके से क्या चीज़ें देखी जाती है। अगर इसका डेफिनेशन देखोगे तो कार्ल मार्क्स और एंगल्स के कार्यों में प्रतिपादन आर्थिक, दार्शनिक और समाजशास्त्रीय सिद्धांतों का समूह है। जो ये शास्त्रीय परंपरा थी ना, तो बाकी चीज़ों से हटकर, राजनीतिक चीज़ों से हटकर, बाकी जो चीज़ों का स्टडी किया जाता था ना रेगुलर बेसिस पे, ये चीज़ें हैं वो चीज़ें हैं, उससे हटकर इन्होंने क्या किया, आर्थिक तौर पे, दार्शनिक तौर पे कि क्या सोच है क्या विचार है, दार्शनिक तौर पे समाजशास्त्रीय सिद्धांतों का समूह को यहाँ पे प्रेजेंट किया, जिसको हम यहाँ पे शास्त्रीय मार्क्सवादी परंपरा के तौर पे देखते हैं। आर्थिक, दार्शनिक और समाजशास्त्रीय सिद्धांतों के समूह को यहाँ पे हम दार्शनिक परंपरा के अंतर्गत में काउंट करते हैं। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बोला प्रारंभिक समाजवाद, इनकी जो विवेचना थी ये भी बोला गया इनके द्वारा, प्रारंभिक समाजवाद की जो अवधि होती है उसमें समाजवादी, ठीक है, श्रमिक आंदोलन के मतलब किस तरह से क्या भीतर क्या चर्चा किस तरह से रही उसके बारे में वो चर्चा करते हैं, ठीक है। समाजवादी जो आंदोलन चला उसके अंदर में किस तरह से श्रमिक आंदोलन हुआ, श्रमिक आंदोलन का क्या इंपॉर्टेंट रोल था, उसके ऊपर में ये विचार व्यक्त करते हैं। तो इसी को हम यहाँ पे शास्त्रीय मार्क्सवाद के तौर पे बोलते हैं। समझ में आ रहा है? I hope so आपको समझ में आ गया होगा, अब यहाँ पे दिक्कत नहीं होगा। दो चैप्टर और आएंगे मार्क्सवाद के, उसको भी मैं इसी वीडियो में कवर कर दूंगा जिससे आपको दिक्कत ना हो। अनाल स्कूल इंपॉर्टेंट चैप्टर भैया, अनाल स्कूल है क्या? तो एक ग्रुप स्कूल, मतलब एक मतलब स्कूल है जिसके अंदर में इतिहासकारों का समूह है जो अलग अलग टिप्पणियों पे, अलग अलग जो व्यवस्था है ना उसके ऊपर में वो टिप्पणी करती है अनाल स्कूल, ठीक है। तो अनाल स्कूल के द्वारा में किस तरह से क्या टिप्पणी की गई, किस तरह से व्यवस्थाओं को व्यक्त किया गया, इतिहास लेखन के अंदर में क्या कमी थी, किस तरह से किन चीज़ों के ऊपर में बोला गया, इसके बारे में आपको बताना है। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है और टिप्पणी बेसिस में भी आता है और ये भी आता है, ठीक है। तो इस वाले चैप्टर के अंदर में आप प्रत्यक्षवादी परंपरा को पढ़ सकते हो, जहाँ पे रानकेवादी परंपरा इंपॉर्टेंट है, प्रत्यक्षवादी परंपरा इंपॉर्टेंट है, अनुभववादी क्या होता है, तो थोड़े अलग अलग नाम भी आते हैं तो उसको देख लेना। मार्क्सवादी को आप रफली स्टडी करके चलना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लॉर्ड लेने की जरूरत नहीं है। और अनाल स्कूल क्या है इसको आप पढ़ के चलोगे। अनाल स्कूल और प्रत्यक्षवादी परंपरा के बारे में मैंने करवा रखा है, तो वहाँ से आपको वीडियो मिल जाएगा डिटेल में। सबसे पहले अब मैं बात करूँ आगे के लेसन के बारे में, तो यहाँ पे आधुनिक काल में दृष्टियाँ टू आ जा, दृष्टियों वो दूसरा आ जाता है चैप्टर।
इसको अगर आप देखोगे तो इसके अंदर में भी आपके चार लेसन आते हैं। अगर आप चारों लेसन को देखो तो यहाँ पे सबसे पहला आपका मार्क्सवादी दृष्टिकोण ही बनकर आता है कि मार्क्सवादी दृष्टिकोण है क्या। अगर आप मार्क्सवादी, हाल के मार्क्सवादी दृष्टिकोण को देखोगे तो यहाँ पे ना नॉर्मली ये देखा गया कि जैसे आप पहला तो हमने बताया कि किस तरीके से आ, समाजवादी व्यवस्था के उत्पन्न होने के बाद, जो व्यवस्था थी या समाजवादी विचारधारा उत्पन्न होने के बाद मार्क्सवाद ने क्या बोला। अब यहाँ पे देखा जाता है यूरोप के देशों के अंदर में राजनीतिक सिद्धांत किस प्रकार का था और उस समय के राजनीतिक सिद्धांतों के अंदर में क्या परिवर्तन हो रहा था, किस तरीके से स्टडी किया गया परिवर्तन को। जो यूरोप का राजनीतिक सिद्धांत था ना, जो परिवर्तन हो रहा था उसके अंदर में चेंजेस हो रहा था, उसको स्टडी किया गया। उसके आधार पर जो व्यवस्था निकली और उसको जिस तरह से एक्सप्लेन किया गया वहाँ पे उसी को हम यहाँ पे मार्क्सवाद के तौर पे देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे मार्क्सवाद जो इतिहासकार थे ना, ये इतिहास लेखन की एक नया दिशा देना चाहते थे। ठीक है, एक नए एंगल से इतिहास को लिखना चाहते थे। नॉर्मली आप देखोगे इतिहास लेखन के अंदर में राजनीतिक व्यवस्थाओं को टारगेट किया जाता है कि इस तरह से राजनीतिक व्यवस्था है, इस तरह से पूंजीवादी व्यवस्था है, इस तरह की ये धारणा है। बट यहाँ पे एक अलग हटकर, एक अलग दृष्टिकोण के साथ में इतिहास लेखन की शुरुआत की जाती है और दूसरे रूप में इतिहास से संबंधित जो इतिहास लेखन थे ना, उनको निर्धारित करने के लिए उत्पादन और वर्ग जो संघर्ष था उसकी महत्वपूर्ण भूमिकाओं पर बल दिया कि किस तरह से उत्पादन जो हो रहा है उसके ऊपर वर्ग संघर्ष किस प्रकार का है, किस तरह से चीजें उसके ऊपर में बल दिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे इतिहास लेखन का ना एक नया परिवर्तन का दौर देखा गया मार्क्सवादी विचारधाराओं के थ्रू। ठीक है, जो यूरोप के अंदर में व्यवस्था चल रही थी उसमें राजनीतिक स्थिति, राजनीतिक सिद्धांत था, उसके अंदर में क्या परिवर्तन हुआ उसको स्टडी किया गया मार्क्सवादी इतिहासकारों के थ्रू। तो उसको हाल के मार्क्सवादी इतिहासकार भी बोला जाता है, जो प्रेजेंट के अंदर में किस तरह से रूल कर रही थी, किस तरह से उन्होंने आइडियोलॉजी रखी। ठीक है, उत्तर आधुनिकतावादी, जब आधुनिकतावादी सफर खत्म होता है, आधुनिकतावादी काल खत्म होता है, तो उसके बाद में उत्तर आधुनिकतावादियों का क्या दृष्टिकोण रहा ये बताना है। खास चैप्टर नहीं है पर फिर भी यहाँ पे डिफरेंस के लिए आ जाता है उत्तर आधुनिकतावादी और आधुनिकतावादी में क्या डिफरेंस तरह से। लिंग भेद क्या है भैया, लड़का लड़की किस तरह से, इजी चैप्टर है। नस्ल भेद, गोरा काला, छोटा बड़ा, मोटा तगड़ा, जो भी है ना, ये सारी चीजें मैंने ये कर वाली वीडियो में करवा रखा है। लिंग भेद आपका, नस्ल भेद, ये कर सकते हो, ईजी है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्क्सवादी वाला आपका चैप्टर इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, मार्क्सवादी वाला, बाकी ये दोनों लिंग भेद और नस्ल भेद पढ़ के जा सकते हो। उत्तर आधुनिकता वो भी अगर थोड़ा सा चाहो तो पढ़ सकते हो, टाइम इफ यू हैव. ठीक है, अगले चैप्टर की ओर बढ़ोगे, चैप्टर नंबर सिक्स, यहाँ पे अगर हम यहाँ पे ब्लॉक नंबर सिक्स के अंदर में जाओगे तो यहाँ पे टोटल आपके पांच चैप्टर आते हैं। उपनिवेशवादी इतिहास लेखन, राष्ट्रीयवादी इतिहास लेखन, संप्रदायवादी, मार्क्सवादी और कैम्ब्रिज स्कूल के बारे में। अब देखो, सबसे पहले अगर बात करें उपनिवेशवादी इतिहास लेखन, तो जो उपनिवेशवादी इतिहास का आते हैं उनके द्वारा क्या किस तरह से इतिहास लिखा गया। ठीक है, जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी थे, ब्रिटिश सरकार के अधिकारी थे, उनके द्वारा किस तरह से इतिहास लिखा गया। राष्ट्रवादी इतिहास लेखन, जो भारत के अंदर में राष्ट्रवादी विचारधारा के समर्थक लोग थे, उन्होंने किस तरीके से इतिहास को प्रेजेंट किया, ठीक है, ये बताना है। संप्रदायवादी क्या होता है, तो भारत के अंदर में अक्सर सांप्रदायिक दंगे होते हैं जहाँ पे हिंदू मुस्लिम जाति व्यवस्था के आधार पर। ठीक है, समूहों के आधार पर, धार्मिक आधार पर जो दंगे होते हैं या धार्मिक आधार पर जो स्थिति होती है उसको हम संप्रदायवादी बोलते हैं। ठीक है, मार्क्सवादी दृष्टिकोण, मार्क्सवादी दृष्टिकोण अगर आप पढ़ोगे तो यहाँ पे दो मार्क्सवादी आपने ऑलरेडी पढ़ लिया। तीसरा मार्क्सवादी जो दृष्टिकोण होता है ना, वो आपका भारतीय संदर्भ में आता है कि भारतीय संदर्भ में मार्क्सवादी दृष्टिकोण क्या है। पहला जो आपने मार्क्सवादी दृष्टिकोण पढ़ा, जिसको हमने शास्त्रीय मार्क्सवादी दृष्टिकोण बोला, उसके उसमें क्या था कि आपका जो कॉन्सेप्ट था पूरा समाजवादी व्यवस्था के इर्द गिर्द घूम रही थी कि समाजवादी व्यवस्था का क्या इंपैक्ट रहा, उसको स्टडी किया। दूसरा जो मार्क्सवादी व्यवस्था पढ़ा आपने, जिसको हमने कहा हाल के मार्क्सवादी दृष्टिकोण, जिसके अंदर में पढ़ा कि आपने यूरोप के अंदर में क्या व्यवस्था, क्या परिवर्तन है, उसको उसको उसने स्टडी करके यहाँ पे चीज़ें व्यक्त करी, उसको हम यहाँ पे पश्चिमी मार्क्सवादी व्यवस्था के तौर पे भी देखते हैं। तीसरा जो यहाँ पे मार्क्सवादी दृष्टिकोण पढ़ रहे हो, ये भारतीय संदर्भ में रहेगा कि भारत के अंदर में आज़ादी के बाद में इतिहास लेखन के अंदर में मार्क्सवाद का क्या प्रभाव पड़ा, किस तरह से आपको चेंजेस देखने के लिए मिलता है। मार्क्सवादी जो इतिहासकार थे उन्होंने लेखन का किस तरह से, लेखन क्षेत्र के अंदर में किस तरह से भरपूर योगदान दिया इतिहास लेखन के अंदर में। साथ ही साथ राजवंशों के इतिहास के स्थान पर आम जनता का इतिहास लिखने की परंपरा मार्क्सवादियों के द्वारा शुरुआत की गई। राजनीतिक इतिहास के स्थान पर अर्थव्यवस्था और समाज के अध्ययन पर बल दिया गया कि राजनीति को रोजी रोजी स्टडी करते हो, सब स्टडी करते हैं, हम अर्थव्यवस्था की स्टडी करेंगे, समाज की स्टडी करेंगे। सामंतवाद और उपनिवेशवाद और जैसे सामाजिक और आर्थिक व्यवस्थाओं का अध्ययन शुरू किया गया मार्क्सवाद के द्वारा, ठीक है। तो किस तरह से क्या चीज़ें रही भारत के अंदर व्यवस्था किस प्रकार का रहा, उसके बारे में यहाँ पे मार्क्सवादी दृष्टि बात करता है, ठीक है। आपका आ जाता है यहाँ पे मार्क्सवादी के बाद कैम्ब्रिज स्कूल। कैम्ब्रिज स्कूल के अंदर में बात की जाती है कि एक इतिहासकारों का समूह है जो कहीं ना कहीं ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश सरकार से प्रभावित है और उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद के लिए वो बोलता है, उसके पक्षधर के तौर पे माना जाता है। और इसका एक मेन रीज़न ये है कि कैम्ब्रिज स्कूल के जो इतिहासकारों का समूह है उसके अंदर में जो ज़्यादातर लोग हैं वो ब्रिटिश सरकार के पूर्व अधिकारी के तौर पे थे, ब्रिटिश सरकार के पूर्व अधिकारी थे जो यहाँ पे वो चीज़ें बोलते हैं। तो किस तरह से कैम्ब्रिज स्कूल है ये भी एक टिप्पणी बेस में कई बार आता है। मार्क्सवादी दृष्टिकोण इंपॉर्टेंट चैप्टर है, संप्रदायवादी वाला रफली लेके चल सकते हो, पर यहाँ पे जो उपनिवेशवादी इतिहास लेखन और राष्ट्रवादी इतिहास लेखन है दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों को आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। आगे बात करूँ, आपका यहाँ पे जो अगला चैप्टर आता है यहाँ पे आपका सेवेंथ वाला आपका आ जाएगा, ब्लॉक सेवन जो लास्ट रहेगा। ब्लॉक सेवन के अंदर में टोटल यहाँ पे छः सात चैप्टर आपको देखने के लिए मिलेंगे। सबसे पहला जनोमुखी इतिहास लेखन। जनोमुखी इतिहास लेखन क्या होता है, तो एक व्यक्ति का जब आप बात करते हो, मतलब किसी व्यक्ति विशेष का जब हम इतिहास लेखन के बारे में बात करते हैं, किसी एक जगह सेंटर ऑफ पॉइंट जो है ना हिस्ट्री का एक व्यक्ति बन जाता है, तो उसको हम जनोमुखी इतिहास लेखन कहते हैं, ठीक है। निम्न वर्गीय इतिहास लेखन सबाल्टर्न स्टडी क्या है, तो भैया रंजीत गुहा के द्वारा में सबाल्टर्न स्टडी का यहाँ पे आइडियोलॉजी रखा गया था, जहाँ पे देखो इतिहास लेखन के अंदर में राजाओं की बात की जाती है, इस राजा के द्वारा ये युद्ध लड़ा गया, बट उसका जो आम सैनिक था उसके बारे में बात नहीं करता।
ठीक है, उसका भी तो बलिदान हुआ, किस तरह से क्या रहा। तो निम्न वर्गीय मतलब एक छोटे स्तर पे किस तरह से इतिहास लिखा जाता है, कौन से वर्गों को टारगेट करके इतिहास लिखा जाता है। यहाँ पे एक जो ब्लैक मतलब जहाँ पे खाली जगह था ना, ब्लैक स्पॉट था हिस्ट्री के अंदर में, इतिहास लेखन के अंदर में, उसको यहाँ पे सबाल्टर्न स्टडीज के द्वारा में फुलफिल किया गया। ठीक है, आर्थिक इतिहास लेखन आर्थिक संदर्भ में, जैसे धन निकासी जैसी व्यवस्था जब ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पे की जा रही थी, तो उस समय आर्थिक संदर्भ में किस तरीके से उसको चीज़ों को प्रेजेंट किया गया कि भैया ये वाला चीज़ ऐसे नहीं ऐसा होना चाहिए, तो, तो आर्थिक संदर्भ में किस तरह से आर्थिक इतिहास को प्रेजेंट किया गया ये आपको बताना है। साथ ही साथ आप देखोगे किसान और मजदूर की, तो किसान और मजदूरों का क्या रोल है, किस तरह से चीज़ें चल रही हैं, उनके इर्द गिर्द में कौन से इतिहास लिखे गए। ठीक है, अब यहाँ पे ना हमेशा देखोगे राजा रानियों का इतिहास इतिहास देखने के लिए मिलेगा, बड़े लोगों का, अधिकारियों का इतिहास देखने के लिए मिलेगा, पर जो आम व्यक्ति है, जो किसान मजदूर, उसका इतिहास नहीं है। किस तरीके से उनके बारे में उनका क्या रोल रहता है, कौन कौन सा आंदोलन है, किस तरीके से उनके प्रेजेंट किया गया, ये देखने के लिए मिलेगा आपको यहाँ पे पढ़ने के लिए। जन जाति, जनजाति और लिंग भेद, ठीक है, लिंग भेद वाला चैप्टर आपने पहले भी पढ़ा, और यहाँ पे भी जाति आधार पर जो भैया ब्राह्मण क्षत्रिय, जनजाति आधार पर कि ये ये जनजाति है, ये वो जनजाति है, उसके आधार पर और लिंग भेद के आधार पर क्या इतिहास लेखन रहा है, इनका क्या रोल रहा है इतिहास के अंदर में, किस तरीके से इनके इतिहास लेखन को प्रेजेंट किया गया, ये आपको यहाँ पे पढ़ने के लिए आएगा। साथ ही साथ धर्म संस्कृति ईजी है, पर्यावरण विज्ञान प्रौद्योगिकी ईजी है, इसको कर सकते हो, ज़्यादा टफ नहीं है। अगर इस ब्लॉक के अंदर में देखोगे तो जनोन्मुखी इतिहास लेखन के बारे में पढ़ना है आपको, निम्न वर्गीय इतिहास लेखन इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको पढ़ोगे, और आर्थिक इतिहास के बारे में पढ़ोगे। बाकी के जो चार चैप्टर है चैप्टर है वो रफली आप थोड़ा बहुत अगर आइडिया लेके जाओगे तो भी आप यहाँ पे सॉल्व कर सकते हो। चलिए आप थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं कि किसके अंदर में क्या था और कौन कौन से टॉपिक को आपको पढ़कर चलना है। सबसे पहले बात करूँ आपके पहले ब्लॉक के अंदर में इतिहास का परिचय, तो यहाँ पे टोटल चार चैप्टर आते हैं जिसमें आपको सामान्यीकरण, कारण कार्य संबंध और वस्तु परकता ध्यान से पढ़ना और अच्छे से पढ़ के जाना, एक क्वेश्चन तय है। ठीक है, दूसरा आपका ब्लॉक आता है पूर्व आधुनिक परंपराओं के बारे में, इसमें भी तीन चैप्टर आते हैं, यूनानी परंपरा, चीनी इतिहास लेखन और भारतीय इतिहास लेखन। तीनों चैप्टर इंपॉर्टेंट है, तीनों में से एक क्वेश्चन बनना तय है, चाहे आपका यूनानी परंपराओं से पूछा जाए, चीन के इतिहास लेखन से पूछा जाए या भारतीय इतिहास की परंपराओं से पूछा जाए। ठीक है, तो ये तीनों चैप्टर में से एक यहाँ पर बनना इंपॉर्टेंट है। आपका अगर अगले चैप्टर की ओर जाते हो, ये कुछ खास नहीं, ब्लॉक को इसको छोड़ सकते हो। उसके बाद जो अगला ब्लॉक आएगा इसके अंदर में आप प्रत्यक्षवादी, मार्क्सवादी और अनाल स्कूल को पढ़ोगे, तो प्रत्यक्षवादी और अनाल स्कूल को ध्यान से पढ़ के जाना, ये क्वेश्चन बनकर आ सकता है। आगे के अगर आप चैप्टर की ओर जाओगे तो आधुनिक काल में इतिहास लेखन क्या किस प्रकार से रहा, तो यहाँ पे एक टॉपिक आपका आ जाता है मार्क्सवादी परंपराओं के दृष्टिकोण के बारे में, उत्तर आधुनिकतावादी के बारे में, लिंग भेद और नस्ल के बारे में। तो लिंग भेद और नस्ल मैंने ऑलरेडी करवा रखा है और ईजी टॉपिक आप इजीली कर सकते हो। यहाँ पे आपका जो टॉपिक रहेगा उत्तर आधुनिकतावाद टॉपिक रहेगा और मार्क्सवाद रहेगा। मार्क्सवाद के जो तीनों फॉर्म थे ना, मैंने तीनों करवाया, ठीक है, समाजवादी व्यवस्था के संदर्भ में और वेस्टर्न पॉलिसी के संदर्भ में, जो पश्चिमी सोच थी, जो पश्चिमी विचारधारा थी उसके संदर्भ में, और भारतीय संदर्भ में, तीनों मार्क्सवाद को मैंने यहाँ पे कवर करवाया है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना जिससे आपका कवर हो जाए।
और अगले ब्लॉक की ओर बढ़ोगे तो अगले ब्लॉक के अंदर में बात करते हैं हम, यहाँ पे चार पाँच चैप्टर आते हैं जिसमें उपनिवेशवादी इतिहास लेखन के बारे में पढ़ना है, राष्ट्रवादी इतिहास लेखन के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है, दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। संप्रदायवादी इजी चैप्टर कर सकते हो। मार्क्सवादी दृष्टिकोण एक भारतीय संदर्भ में यहाँ पे बताना होता है तो वो भी ईजी, मतलब ईजी है पर कर सकते हो। और कैम्ब्रिज स्कूल, तो यहाँ पे सबसे मेन रहेगा इस पूरे यूनिट के अंदर में तीन चैप्टर आपको लेके चलना है, उपनिवेशवादी इतिहास लेखन, राष्ट्रवादी इतिहास लेखन और कैम्ब्रिज स्कूल। ये कैम्ब्रिज स्कूल का जो टॉपिक है टिप्पणी बेस में भी आता है, तो यहाँ पे इसको पढ़ के चलिएगा, क्वेश्चन आ जाएगा। उसके बाद अगर आप अगले चैप्टर की ओर बढ़ोगे, जब ब्लॉक नंबर सेवन की ओर अगर आप जाते हो तो यहाँ पे सात आठ चैप्टर आते हैं जिसमें जनोन्मुखी इतिहास लेखन क्या होता है और सबाल्टर्न स्टडीज़ क्या है और आर्थिक इतिहास क्या है, तीन चैप्टर यहाँ पे पढ़ सकते हो। टोटल मैंने यहाँ पे आठ से नौ चैप्टर आपको सजेस्ट किए हैं कि अगर आप ये नौ चैप्टर पढ़ के जाते हो तो आपके अच्छे नंबर बनेंगे और ये क्वेश्चन आएंगे इसमें से। तो नौ में से सिर्फ आपके पाँच ही के क्वेश्चन की जरूरत है, तो नौ क्वेश्चन सेलेक्ट कर रहा हूँ, नौ चैप्टर आपको भेज दे बोल रहा हूँ मैं। तो नौ चैप्टर को आप थोड़ा ध्यान से पढ़ के जाइए, आपका नंबर आएगा और कोई नहीं रोक सकता। यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं सजेस्ट भी करूँगा वीडियो को एंड करते करते। जैसे M A history M H I zero three की बात करें तो उतना टफ नहीं है। एक रीज़न इसका टफ नहीं होने का क्या है कि इसमें ज़्यादा डेट वेट का लफड़ा नहीं है कि आपको डेट याद करना है, सन याद करना है, उतना ज़्यादा लफड़ा नहीं है। नॉर्मल नाम है, ईजी नाम है, आप इजीली याद कर सकते हो। इतिहासकार को थोड़ा सा आपको नाम याद करके चलना पड़ेगा, किस इतिहासकार के द्वारा क्या चीज़ें कोट की गई, और ज़्यादातर ना इतिहासकार रिपीट हो रहे हैं तो वो उसमें भी आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ आप देखोगे तो यहाँ पे सजेशन ये रहेगा, अभी के बाद जो आपका Exam है दो ढाई घंटे बाकी हैं, उसके लिए सजेशन मैं ये आपको ये दूंगा कि आप क्या कीजिए कि जितने भी मैंने छोटे छोटे वीडियोस करवा रखे ना टॉपिक वाले, उन वीडियोस को एक बार देख लीजिए सही से, एक बार दो बार जो भी टाइम है आपको उसको देख लीजिए। साथ ही साथ उनको देखने के बाद ना अगर आपको पास टाइम बचता है तो लास्ट फाइव ईयर वाले क्वेश्चन पेपर की वीडियोज़ उसको देखिए। अदरवाइज आप कोशिश कीजिए कि ज़्यादा हौच पोच नहीं करना है कि ये भी देख लो वो भी देख लो, उसने भी ये डाला है, उस वाले चैनल पे ये डाला हुआ है, ऐसा मत करो। एक जगह स्थिर होके ना, एक जगह स्थिर होके अगर आप वीडियो देख रहे हो, पढ़ रहे हो, अच्छे नंबर आएगा, कोई आपको रोक नहीं सकता अच्छा नंबर लाने से। तो आपको बस अपना बेस्ट देना, अच्छे तरीके से पढ़ना है, आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो हम एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास के अंदर में और डिटेल में समझेंगे अगर आपके क्वेश्चन पेपर के बारे में क्या क्वेश्चन आया आपके Exam के अंदर। सभी स्टूडेंट को, जो भी हमारे स्टूडेंट हैं जो आज इनका Exam होगा MA History सेकंड ईयर का MHI-03 का, मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। सही से आपको Exam देना और अपना बेस्ट देना है जिससे आपके अच्छे नंबर बने। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Bye, take care, all the best.